यहां पर पजारों है हमारे कॉंग्रेस पार्टी के सभी नेतागन और खासकर इस जो रुष्णा पत्र को तयार किये श्री पीसी चिदमरम जी, केशी वेनुवास जी और सारे वर्किंग कमिटी के मेंबर्स, मेडिया के मेरे दोस्तों. आज मुझे ये भी याद करना है कि बाबु जगजीवन राम का जन्न नभीन भी है और जो बाबु जगजीवन राम हमारे पार्टी में बहुत साल तक 1947 से लेकर 1984 तक वो इस पार्टी में रहे के काम किये फिर जो कुछ उनका कॉंट्रिबुशन था बड़ा कॉंट्रिबुशन मिनिस्ट्री में उन्होंने किया अईसे दिन आज हम एक घोशना पत्र गरीबुन के लिए हम अर्पित कर रहे हैं आज भारती रास्टे कांगरेस के 2024 के लोगसबा चुनाओं का घोशना पत्र जारी किया जा रहा है इस मोके पर मैं आप सभी का स्वागत करते होए 22 डिसमबर 2023 को जो चिदरंबन जी की अध्यक्षता में 16 सदस्य कॉंग्रेस मैनिफेस्टों कमिटी बनी थी और 19 मार्च को स्री डेवलिशन एसे मंजूरी दी थी व्यापक जन भागिदारी और संपर्क के बाद हमारा गोशना पत्र बना है इसके लिए वेबसाइट आवाज भारत की बनी जिस पर भी काफी सुजाओ मिले हमारा ये गोशना पत्र देश के राजनीती की ध्यास में नाय के दस्तारेश के रूप में याद किया जाएगा राहुल जी के मेत्रत में चली बारत जोडो नाय यात्रा में पांच पिलर्स पर ध्यान केंद्रीत किया गया था यात्रा के दोरान इवा नाय, किसान नाय, नारी नाय, सेमिक नाय और हिस्सेदारी नाय की घोशना की गई थी जहां कई भी हम गए इन नाय की बात हमने करी थी और इसकी ग्यारंटे भी हमने दी है इन पांच पिलर्स में से 25 गारेंटी निकलते हैं हर 25 गारेंटी ने किसी ना किसी को लाब मिले का इसके अंतरगत यहां पर हमारे मेनिफेस्टों में भी है और इसके लिए जो हम पहले से इकलते हुए आये हैं वो भी हमने इसका उल्लेक किया है मैं कुछ बाते आपके सामने रखना चाता हूँ खास कर इवान है के तहट हर सिक्षित इवा की पहली नूज़्गरी अपरेंटी सिफ के साथ पक्की हो जाए ऐसी एक गारेंटी हम दे रहे हैं और उसके लिए हम एक लाक रुपे उसके लिए हम एक अपरेंटी सिफ कोर्स करने वाले को खर्च करेंगे और इससे यह फाइदा होगा किसी ना किसी जगे उसको पक्की नौकरी मिलेगी क्योंकि एस खिल डवलोप्मेंट के तहट और बहुत से इंडस्टीज में इनको काम मिलेगा नारी नाय के तहट गरीब परिवार की महिला को सालाना एक लाग की मदद देंगे कोई टालिया नहीं बुज़ा रहे क्या बाद है गरीब परिवार की महिला को सालाना एक लाग की मदद देंगे और किसान नाय के तहट किसानों की कर्ज माफी और इंडस्टीज कानून की जारेंटी भी हम देंगे और श्रमिक नाय इसके तहट मन्रेगा में भी चार सो रुपे ये नियूनितन कम से कम चार सो रुपे मजदूरी दिया जाएगा हिश्चेदारी नाय में सामाजिक और थिक समानता के लिए हर व्यक्ती और हर वर्ग की किंती या जाती जनगर्णा होगी जिससे सब को फाइदा हो गया या किसी के फॉर्ग में किसी के अगरिस्ट में ये नहीं है कि हालात को समझने के लिए ये जाती जनगर्णा करेंगे जैसा की स्टी स्टी की जाती जनगर्णा होती है और वैसा ही जो पिछड़े लोग है और भी अपरकास में भी गरीब लोग है सब की हालत क्या है ये जानने के लिए हम जाती जनगर्णा कराएंगे और इसका फाइदा हर वर्ग को मिले या हमारे गोशना पत्र में सम्मिधानिक नय कॉंस्ट्यूशनल जेस्टिस खंड में लोगतंत्र बचाओ भई से मुक्ति से लेकर मीडिया नयपाली का अज़ादी बस्ताचार के खिलाब मुहीम देशे मुद्देश कला सवस्कृति देशे विशेवी है आर्थिक नय एकनोमिक ज़स्टिस खंड में आर्थिक नीतियों बेरोजगारी टैक्सेशन और टैक्स रिफॉर्म्स ये सारी चीज़े उसमें हम लहेंगे इंडस्टिय और इंफरस्ट्रॉक्टर पर ठोस काम हम करेंगे राजनेंग जस्टिस फॉर्ड़ स्टेट्स मैं संगी एकस पुर्वेत भारत पर रोशनी हम डाले हैं और जहां कई भी फेडरल स्टर्टर को धोका होगा हम उस वक्त अपनी आवाज उनके साथ भी उठाएंगे और जब हमारी गवर्मेंट आएगी तो उनको बराबरी का हिस्सा देंगे और ताकि वो पैसे के लिए चरस ना हो चाहे वो डाट हो, फ्लड हो, डिशास्टर्स हो इसके लिए नैचरल डिशास्टर्स इन सब के लिए फेडरल गवर्मेंट को कानून के तहट जो मदद मिलना चाहिए वो हम जरूर उनको दिलाएगे उसी के साथ देश की प्रतिक्षा और अंतरिक सुरुक्षा के मात को ध्यान में रख कर रक्षा में आए की भी खंड है जिसमें विदेश नीती भी है और विदेश नीती